फरवरी 2022 से शुरू हुई रूस यूक्रेन जंग ने दो साल से जादा के अपने सफर में कई उतार चढ़ाव देखे हैं इस दौरान शान्ती की तमाम कोचिशों को दरकिनार कर इन दोनों देशों ने जंग में एक दूसरे पर हमला करना जारी रखा रूस अपने विशाल, सैनिबल और एडवान सथियारों के दम पर इस जंग में बना हुआ है तो वहें यूक्रेन के साथ अमेरिका और नेटो जंग में बराबरी के साथ खड़े हैं दो साल से जारी इस जंग में रूस और यूक्रेन के लाखो सैनिक मारे जा चुके हैं इस जंग में जिस तरह से नेटो ने युक्रेन की मदद की, उससे पुतिन अब नेटो के सबसे बड़े दुश्मनों में से एक है. पुतिन ने पहले भी कई बार चेताव नी दी है, पर इस बार पुतिन ने युक्रेन पर बहुत बड़ा गंभीर आरोप लगाया है. पुतिन ने आरोप लगाया कि युक्रेन की सेना ने कुर्ट के न्यूक्लियर प्लांट पर हमले की कोशिश की है. रूसी हमलों का शिकार बना युक्रेन अब रूस के अंदर घुसकर हमला करने लगा है. दरसल 6 अगस्त को युक्रेन ने रूस के कुर्ट शेत्र में हमला कर घुसपैट कर दिया था, जिसके बाद से करीब डेल लाक रूसी नागरिकों को कुर्ट शेत्र से सुरक्षित निकाला जा चुका है. पुतिन लगातार युक्रेन को चेतावनी देते रहे हैं कि अगर उसने न्यूक्लियर प्लांट को निशाना बनाने की कोशिश की तो अंजाम बुरा होगा. युक्रेन के अटैक की कोशिश पर पुतिन ने कड़ी प्रतिक्रिया दी और बताया कि न्यूक्लियर प्लांट पर अटैक की कोशिश को नाकाम कर दिया गया. इस पूरे मामले में पुतिन ने वरिष्ट अधिकारियों के साथ एक बैठक की और कुर्स्क में हालात का जायजा लिया. इसके साथ ही कुर्स्क के कारेवाग गवर्नर एलेक्सी स्मिर्नोव ने पुतिन को बताया कि कुर्स्क में स्थिती स्थिर है जिसमें चार सोवियर ग्रिफाइट संच्वालित आरबीम के 1000 रेक्टर है एक रिपोर्ट के मुताबिक यूक्रेन ने रूस के शेटर पर कबजा करने का दावा भी किया है हालगी के दिनों में यूक्रेनी सेना ने 1000 से जादा सैनिको बक्तरवन टैंक को समेद लावलशकर के साथ कुर्स्क पर धावा बोला था इस दोरान यूक्रेन ने वहाँ जम कर तबाही मचाई थी ये रूस के किसी इलाके में यूक्रेन का अब तक का सबसे बड़ा हमला था दावा है कि रूसी सेना यूक्रेन के सैनिकों से जूशती दिखी थी इस हमले से पुतिन खार खाये बैठें और उन्होंने से एक उक्सावे वाला हमला बताया था और यूक्रेन को भीशन अंजाम भुगतने की धमकी दी थी वहें इस हमले के बाद से परमाणू सयत्र से लगभग 30 किलो मीटर की दूरी पर भीशन लड़ाई चल रहे है क्योंकि रूसी सैनेक यूक्रेनी सैनिकों को हटाने के लिए संघर्ष कर रहे है जो अपने नियंतरण वाले शेत्र को मजबूत करने और इसका विस्तार करने की कोशिश कर रहे है गौर तलब है कि यूक्रेन ने कुर्स्क में जो किया है वो रूस के लिए बिलकुल नया है ऐसा नहीं है कि कुर्स पर रूस का नियंतर्ण पूरी तरह से खत्म हो चुका है। युक्रेन ने पूरी तरह से वहाँ कबजा नहीं किया है। ऐसे मैं अब ये देखना एहम होगा कि पुतिन का युक्रेनी हमलों को चवाब देने के लिए अगला कौन सा कदम उठाएंगे। झाला कोई युकरेना एहम होगा झाला कुछ तरह से वहाँ कि वहाँ कि पुड़े तरह से खत्म होगा धुक्तिन के लिए अगला कोई लाग कुछा है। झाल झाल